लो बई, चैप्टर नमबर 20, अटोमिक स्पेक्ट्रा, ठीक है, स्पेक्ट्रा क्या है, यह जमा है, एक वर्ड की, ओ, मोटे, हट जा, अच्छा, स्पेक्ट्रा जो आई है, जमा है, एक वर्ड की, उसका मतलब है, स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम क्या है, स्पेक्ट्रम एक प् स्पेक्ट्रोप खोपी और जो इंस्ट्रूमेन्ट करता है, उसका नाम है स्पेक्ट्रोप खोप ठीक है वीडियो अड़री है ना बढ़े या राटको आज़ी चलने लिए यार, छोड़ो को नदर आजएगा अच्छा लेगिंग शेकिंग हो जगी सही अच्छा स्पेक्ट्रा स्पेक्ट्रम की जमा है स्पेक्ट्रम एक प्रोसेस से निकलता है प्रोसेस का नाम है स्पेक्ट्रोस्कोपी और जो काम यह करता है वह होता है स्पेक्ट्रोस्कोप छोटा सा स्पेक्ट्रोस्कोप आप अप कोई चोटी सी चीज कोई भी सीडी सीडी वो चिपका देनी है यह डब्बे ऐसे है भी इस डब्बे के सैड पर आपने करना है सुराख और इसमें डाल लिए एक ट्यूब ऐसे कोई भी ट्यूब डाल के ना ऐसे हाँ पाइपनो मा टूब वो इसके अंदर ऐसे लगा लेनी है यह टूब लगी उसको बिल्कुल ऐसे टेपे शेप लगा देनी है ठीक है डब्बे को आपने एर टाइट होता है एक बड़ अब लाइट टाइट करने मतलब कि इस डब्बे के अंदर लाइट ना जा सके इस सैड़ पर आपने एक सुराख करना है और वो सुराख करने के ब आपने बिल्कुल बरीक बरीक दो टेप लगा देनी है कोई भी टेप लगा देनी है इतनी है इक दूसके करीब हों के वो उनके दरमयान की लाइन आइप करे ऐसा स्पेक्ट्रम की डाफिनिशन dejar लिखते हैं, जी त поч्ो प्रीज़्स से लेखता है ? वो भी यही होता है वह नहीं ही ही होता है ल्ही हिए स्पेक्ट्रम यह और स्पेक्ट्रम Tb यह जुगाणी स्पेक्ट्रम ठीक है और black body यह जो continuous होते हैं ठीक है अब यह जो spectrum होते है यह क्या indicate करते है इस वक्त दुनिया की अबादी कितनी है आठ बिलियन फेस्बुक पर ाइडी कितनी है फेस्बुक पर ाइडी जादा है क्योंकि जो अनस है उसका दुसरा नाम शबनम परवीन है ठीक है पापा की परी अंकल की जो मतलब काफी तो हम आठ बिलियन लोगों का एक simple एक चीज है जो कुद्रत ने बना के बेजिए और सब लोगं की वो unique है क्या फिंगर प्रिंट फिंगर प्रिंट हम लोगं का क्या है unique DNA किसने का साइंस पड़ी है थोड़ी पड़ी है ठीक है तो वो जब फिंगर प्रिंट है वो सब लोगं का क्या होता है unique होता है same हमारे पास यह जो spectrum है यह जो bands का आपका colors जासे बनेंगे यह colors कैसे बनेंगे यह colors कैसे बनेंगे इनकी wavelength क्योंकि हर color जो है वो एक wavelength को शो करता है energy है पिछला chapter पूरा हमने इस पे गुजार दिया हर color की wavelength आए एक energy है और यह bands जब बनते हैं तो यह क्या होते हैं यह उस atom या उस element के क्या होते हैं fingerprint अगर आप इस पूरी काइनात में कहीं पे भी जाके spectroscopy को यूज करके specific element का spectrum निकालोगे तो वो हर जगा कैसा आएगा same आएगा क्योंकि वो उसका क्या permanent fingerprint इससे क्या काम इससे फाइदा क्या होता है इससे फाइदा ही होता है कि आप किसी भी element को बगार पता लगाए कि क्या है आप उसके spectrum से देख लेते हो कि यह उसका कौन सा element है या कौन सा सा क्या है जो हमारे पास type है अब same हमारे पास यह तीन किसम के हैं spectrums एक होता है continuous दूसरा होता है line और तीसरा होता है band ठीक है जी अब continuous कुन सा होता है continuous मिलता हमें mostly black bodies body से अब हमने पिछले chapter में पढ़ा black body क्या है अब perfect emitter and perfect absorber तो perfect emitter के अंदर कौन सी चीज आएगी डेली life में काले सूर्च डोला मश्कूक लगता है नहीं वाइट लाइट लाइट कहां से आ रही है सूरज इसा perfect black body क्योंकर सूरज क्या कर रहा है इमिट कर रहा है किस चीज को white light को और अगर white light को देखें तो इसका prism देखें और इसका spectrum देखा है किसी ने नहीं देखा कहां देखा है cgs में देखा है cgs के रेंबो rainbow यह देखो जब यह जो rainbow बनेगी ना आपकी इसके अंदर आपके जो bands नहीं बनते continuous बनता है continuous का मतलब यह होता है कि without any boundary आप अगले region में इंटर हो रहे होते हो पिशला भी चल रहा होता है और अगरा भी शुरू हो जाता है इसको बोलते हम क्यासा continuous spectrum इसके अंदर क्या होगा कि आपके आपके colors तो बनेंगे लेकिन colors कुछ यह हो बनेंगे कि अभी एक चल रहा होगा उसके अंदर ही कौन सा होगा दूसरा mix होगा और यह continuous way में चलेंगे तो जैसे rainbow होती है आपकी वो किस में चली जाती है black body continuous spectrum में यानि कि white light का spectrum क्या होता है continuous बनती है अब भी पाकस्तान में बनती है अक्सर बन जाती है गर्मी जब बहुत ज़्यादा होती है तब भी बन जाती है तभी देखी है बारिश नहीं भी होती गर्मी बहुत होती है तब भी यह बन जाती है क्यों बनती है यह क्यों कि जब water molecules उपर चले आतने trap हो रहे होती है वह behavior देते है किसका प्रिजम का और वह scattering से क्या बना देते है आपकी एक पूरी rainbow बना देते है ठीक है अच्छा अगला कौनसे है लाइं सपेक्ट्रम लाइं सपेक्ट्रम होता है हमारे पास एकम्स का और इनके अंदर क्या होती है एक specific boundary आटॉमिक होता है अब हमारे चैप्टर का नवा इसके अंदर क्या होगा, कि इसके अंदर आपका spectrum होगा और इसके अंदर specific क्या होगी lines बनेंगे, तर रादा खोलो, lines बनेंगे specific और यह lines अधर तो रेड़ की बनाएगे यह लेकिन लेकिन यह क्या होंगे, different colors होंगे hydrogen के 3-4 होते है, sodium का एक होता है, तो इससे पता लग जाता है, यह जो material discuss हो रहा है, यह कौन सा है, sodium है, hydrogen है, अलीथिम है, कौन सा है, यह पता लग जाता है, यह किसके अंदर आ जाता है, हमारे पास line spectrum में, हमारे पास जो आखरी है, यह होता है, molecules का, इसके अंदर क्लर्स लेकिन continuous type बनेंगे, but continuous के अंदर यह था के colors multiple बन रहे था, लाइने नहीं बन रहे था, इसके अंदर क्या होंगा, multiple colors बनेंगे, but हर color की दूसरे color के साथ एक unique क्या होगी, sharp boundary होगी, जिससे पता लगा है, कि आप यह किदा हम दूसरे में के हो, continuous में यह पता नहीं लगता, तो प्रोसे स्पेक्ट्र, यह सारी यह बनेंगी है, विवगायर की बनेंगी है, नहीं विवगायर की क्यों बनेंगी, विवगायर का सिर्फ एक ही है, वो एक पुरा pattern है, वो हमारे पास white light का बनता है, स्पेक्ट्र, यह continuous, हाँ, वो जो colors है, वो इनमें भी आ सकते हैं, लेकिन यह नहीं है कि तर्तीब वही रहेगी, अब जैसे sodium है, आप YouTube पे लिखो या उस पे लिखो, क्या कहते है, Google पे, आपको मुझे fly element का क्या चाहिए, spectrum, कितने है हमारे पास total, 118, 118 में आप सारे देख लो, किसी का किसी का किसी दूसरे से क्या नहीं करेगा, match नहीं होगा, sodium में तीन नजर आएंगे color, sodium कह रहा हूं, hydrogen में, और sodium में एक ही color नजर आएगा, इस दरा lithium और जो noble gases उनके सब के different होगे, अब यह क्या होता है, यह क्या होता है, यहां से लेके यहां तक एक range होती है, किस की? wavelength की, तो spectrum के general definition करें, तो spectrum, physics में तो colors के bands शो करवाता है, लेकिन अगर general definition करें, तो spectrum क्या होता है, कि एक range के अंदर, दीगे different values को हम क्या बोलते है, spectrum बोलते है, अभी बताता हूं, ठीक है, अभी यह technique है, हमारे पास क्या, spectrum scope, spectrum scope, यह technique है, और यह उसका, जो करने वाला technique से काम होता है, वो spectrum scope है, होता है, कि सिंपल सी मैं आपको दिखा देता हूं, यह आपके पास screen होगी, जो कि हमारे पास chapter no 9, यंग double slit experiment में थी, उस तरह screen होगी, इधर हम रख देंगे एक prism, याद आ रहा है कोई topic, कौन सा, याद आ रहा है कोई topic, कौन सा, नहीं नहीं नहीं, अभी पिछले chapter में पढ़ा है, क्या नाम था, ओ प्रिंक्शन वाला black body के अ प्रिंकेंगे, अपनी एक source से white light जो इधर जाएगी और यह prism भाई साब क्या करेंगे, उसे different क्या कर देंगे, वेवलेंस में divide कर देंगे, तो यह जो चीज है screen पर बनेगी, इसका नाम क्या होगा, आपका spectrum, अच्छा line spectrum में हमारे पास दो किसम के होते हैं, एक होता है हमार तो मिस्टी नहीं पड़ी, पड़ी है, emission क्या होता है, और absorb करना, ठीक है, अब अगर वहाँ से आप 10 बंदे line में तर्तीम में आ रहे हो, और 10 बंदे एक C से निकल रहे हो, तो सामने 10 बंदों का पूरा एक pattern बनेगा, यह होगा emission, absorption क्या होगा, पीछे से 10 बंदे आ रहे हैं सेंटर में एक बंदा खड़ा है, और एक frame बना हुआ है, उसमें number 5, number 6, number 7 को आना हलाओ नहीं है, बाकी दर्वाजे बने हुए हैं, लेकिन इन 3 लोगों के दर्वाजे नहीं बने हुए, तो इस तरफ सारी screen पर colors आएंगे, बस वो 3 दर्वाजों वाली यहां पर क्या बन ज वो कौन सा होगा, वो absorption होगा, कैसे पता लगता है, वो भी दिखाते हैं, नहीं, atomic line spectrum है ना, अच्छा जी, अब इसको जरा देखो, कि होगा क्या इसमें, कि यह हमारे पास, प्रिजम पड़ है, यह आपके पास screen है, इस screen के उपर इधर आपके पास, कोई भी gas है, इसको आप जरा heat sheet मारो, ऐसे, जब आप इस gas को heat करोगे, gas को heat करो, या किसी भी vapors को heat करो, vapors भी gas होते है, तो जब इधर से निकलेंगे, तो इधर आपके पास अपने क्या बनाएंगे, different colors बनाएंगे, तो यह जो चीज होगी, आपका क्या कर आएगा, spectrum, बट, यह spectrum कैसा है, यह इस gas क अंदर से निकल रहा है, तो यह कैसा spectrum होगा, emission, और चुंकर यह atomic है, तो हम कहेंगे, atomic emission spectrum, यह line वाला emission spectrum होगया, और अब हमने रखा के prism, ठीक है, अब क्या होगा, इधर हमारे पास source है, light का, और इधर आपके पास कोई gas पढ़ी है, यह gas, let's suppose, cold form में पढ़ी है, बिल्कुल यह standard gas है, अब gas क्या करेगी, हमें पता है, light के अंदर, यह जो पीछे हमने white light पहेंगे, इसके अंदर कितने color है, 7, हम यह कोई भी source पहेंग रहे हैं, अब क्या होता है, यह gas क्या करती है, उन 7 में से, क्या करती है, let's suppose yellow को क्या कर देती है, उड़ा देती है, yellow को खुद अब और बाकी के 6 color को absorb नहीं करती है, और क्या करती है, पास होने देती है, जब वह color इधर से पास होंगे, तो इधर सारे colors होंगे, but yellow पे क्या होगा, black, क्यूंकर जहां पर कोई चीज नहीं होती, वहां पर black नहीं होता, वहां पर dark होता है, समझाई है, जहां पर कोई color नहीं होत डार्क ब्लैक कलर होता है ना जहां पर लाइट नहीं हो तुछ से हम क्या बोलते हैं डार्क बोलते हैं मुईज ने पेंट कुम सा कलर की पहनी है ब्लैक कलर की राइट है अंके बंद करो अब डार्क है समझाई तो यहां पर कुम सा कलर बनेगा डार्क कलर क्योंकर यह वाला बंदा रोख लिया गया तो इसकी जगा एपसंट हो गया जब एपसंट हो गया तो वह वाली जगा क्या हो जागी खाली और खाली लाइट में खाली को क्या बोलते हैं डार्क तो यह लाइन स्पेक्ट्र अब गया क्वार्फलिक्स को डार इन देखे हैं नैट्फलिक्स को और बता आच्छा और बता यह अच्छा और देखे सेजन को aware अच्छा अच्छा ऑन आब कहो गया है उसके लिए डार कि होगा उसके बूछ नजर ही नहीं आ रहा आंगे बंद करना वे फे बान को कshoכे था इसको कुछ भी नजर नि रहता है इसको कुछ भी नजरनी आएगा तो डार कर्क्यो toutes नियुके है उस्थन कहते है किसी चीज़ को देखने के लिए क्सी जुड़त होती है दिल की जार यार किसी का okay किसी इसको देखने के लिए किस की दूरत होती है light की अगर मैं कम्रे की सारी बत्ती गुल कर दू कम्रा बिल्कुल dark room बनादो तो कुछ नजर आएगा क्यों सा color होगा तार्क होगा, color यह नहीं होगा black नहीं होगा यह देखो यह मेरे बाल नजर आ रहे हैं यह ब्लैक कलर के इस वक्त क्यों क्यों लाइट की प्रेजंट में जो कलर होगा वो अगर ब्लैक कलर का नजर हो तो वो ब्लैक कलर होता है ठीक है डार्क कोई कलर नहीं होता डार्क का मतलब होता है एपसंट ओफ लाइट लाइट नही वो सिदुमुसे वाला नहीं गाना सुना काड यहां रातां काड रूट वो वो वाला है ठीक है अच्छा यार आगे चलो अच्छा आगे हमारे पास यह एक छोटा साब को यह नजर आ दिखा ही यारिया बुक आगे यह आपको तीन स्पेक्टरम नजर आ रहे है यह तीन हो उन्हें बना रखे Inf यह यह वाला जो आपको नजर आ रए यह ऑक शरूपने इसके अंदर यह आपको सबसे अपर आरा है perfect और मतलब bands of colors band of color spectrum and bands of color spectrum निचे वाला कों से? लाइन स्पेक्ट्रम नजर आ रहा हुआ लाइने बनी हुए Hadshy कलर्स की लाइने बनी हुए यह कौन सा होगा। लास्ट वाला BENद्स बने Jade लास्ट वाला BANDRS की होगा? BEN लाइन्ट स्पेक्ट्रम अब हमारी जो बुक के चाप्टर है इसका दो में कानिय हूँ वह कौन से प्रृम पर है लाइं स्प्रेक्ट्रम या टॉमिक स्प्ट्रम ठीक है जानिके इस चाप्टर के अंदर हमने क्या चीज़ लिसकस करना है FINGER Phrinton FINGER Phrinton discuss करना है किसका ATOM का वो ATOM ठीक है, वो finger print क्या show करवाएगा वो finger print show करवाएगा